शोताओं नमस्कार इस विशेश कारिक्रम के साथ मैं विकल्प शुकला शोताओं बीते लगभग एक वर्ष से मात्मा गांधी की एक सो पचासवी जैनती के उपलक्ष में देश और दुनिया में अनेक आयोजन हो रहे हैं इन आयोजनों और करिक्रमों के जरिये बापू के वेक्तित्व, कृतित्व और उनके संदेशों को याद किया जा रहा है चतिसगर से भी मात्मा गांधी की अनेक यादें जुड़ी हुई हैं बापू ने दो बार चतिसगर छेत्र का दौरा किया था बापू की ये दोनों यात्राएं कब हुई थी, इनके उदेश क्या थे और इन से जुड़े रोचक संस्मर्णों को जानने के लिए आज हमारे साथ हैं वरिश पत्रकार और चिंतक शशांक शर्मा जी शशांक जी अकाश्वानी के स्टूडियो में हम आपका स्वागत करते हैं जी नमस्कार शशांक जी जैसा भी हमने जिक्र किया कि महत्मा गांधी आजादी के अंदोलन के दोरान दो बार चतिसगर के इस इस इलाके में भी आये थे तो ये जो यात्रा हैं वो कब कब हुई थी महत्मा गांधी जी के विकल्ब जी ऐसा है कि महत्मा गांधी मूल नाम तो महंदास करमचन गांधी अगर मैं आपसे कहूँ कि दो बार उनकी जो यात्रा है वो एक बार महात्मा बनने के पहले जब वे मोहंदास करमचन गांधी थे और असायोग आंदोलन की उन्होंने घोशना की थी और नाकपुर में एक अधिवेशन था कॉंग्रेस पार्टी का जिसमें कॉंग्रेस जो नहर के पानी को लेकर धमतरी के छेतर के लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ में एक आंदोलन छेड रखा था तो उस आंदोलन के प्रनिता थे पंडित सुंदरलाज शर्मा वो उस समय कलकत्ता में थे उन्होंने गांधी जी से आगरह किया था कि वे नाकपुर जाने स रायपूर में और कंडेल में आएं तो उससे आंदोलन कारियों को बल मिलेगा क्योंकि चंपरण में जिस तरह की लड़ाई उन्होंने लड़ी थी उसकी लगबख प्रकृति ऐसी थी कि राजकुमार शुकलों को कलकत्ता से लेकर चंपरण गये थे और उसका प्रभाव दे अधिकारियों को यह पता चला कि गांधी जो है वो कंडेल सत्यागरह में आ रहे हैं उन्होंने एक दिन पहले ही कंडेल सत्यागरह के जितनी मांगे थी आंदोलन कारियों कि वो मांगे मांदली और कंडेल सत्यागरह समाप्थ हो गया तो गांधी का जो पहला 36 गड़ पार से कोई जिक्र मिलता नहीं है पंडित रवीश अंकर शुकल या पंडित सुंदरलाल शर्मा यह बहुत अच्छे लेखर भी थे सब चीजों को लिखते थे लेकिन लिखित में कहीं मिला नहीं है फिर भी इतिहास में हम इसको गांधी जी का प्रसम प्रवास मानते हैं जैस गांधी जी की एक सबसे बड़ी विशेष्टा यह थी कि गांधी जी को हम जिस प्रकार से एक स्वाधिनता सेनानी मानते हैं आजादी दिलाने के प्रनेता मानते हैं मैं उससे अधिक गांधी को भारत के अंदर में एक राजनितिक जागरुकता पैदा करने वाला महापुर तो जब भारत स्वतंत्र होना था और उसमें लोगतंत्रिक व्यवस्था लागू होनी थी तो भारत का जब तक अंतिम व्यक्ति जब तक राजनितिक व्यवस्था से जुड़ेगा नहीं हर श्रेणी का हर जाती का हर वर्ग का गाउं का शहर का व्यापारी शात्र महिला जाते थे तो जो भी उनकी मुख्य सभा होती थी वो तो होती थी वो विशेश तोर पर महिलाओं के साथ बैठते थे उनको राजनितिक रुप से जागरित करते थे उनको चर्खे को लेकर उनके अंदर में एक उत्सा पैदा करते थे उनको सौलंबी होने की सीख देते थे और गांधी जहां भी जाते थे तो रायपूर में भी जब 1922 में ऐसा माना गया कि रानन समाज वाचनाले में उन्होंने कुछ महिलाओं को संबोधित किया था और उनको चर्खा और स्वदेशी को लेकर प्रेड़ना दी थी अच्छा शेशांग जी ये तो हुई गांधी जी के प्रथम प्रवास की बात 1933 में जो उनका दृतिय प्रवास था 36 गड़ में वो क्यों हुआ उसके क्या कारण थे विकलब जी ऐसा था कि 1920 में हमारे नेता जाकर उनको एक आंदोलन में उनके सहयों के लिए हम बुलाने गय थे और इसलिए आये थे लेकिन 1933 में जब महत्मा आंदी चत्तिसगड के दोरे पर आये थे तो वो उनकी स्वप रेर्णा से थी और हुआ यह था कि अंग्रेजों ने एक कमिनल अवार्ट की घोशना की थे जिसमें उन्होंने भारत के अंदर में जो अनुसुची जाती वर्ग के लोग हैं उनको कुछ राजनेतिक और तमाम आरक्षन देनी की बात हुई थी जैसे उन्होंने मुसलमानों को 1909 में दिया था प्रितक निर्वाचन की तरह तो उससे डॉक्टर बिया रामबेटकर उस समय बड़े नेता थे तो वो बड़े उत्साहित थे लेकिन महात्मा गांधी को लगा कि यह जो नेड़ने था अंग लेट हुई और वहीं एक पूना समझोता हुआ तो डॉक्टर आमबेटकर कहते थे कि गांधी जी आप जो अनुसुची जातियों को यह जो महत्पूर्ण लाव मिल रहा है आप उससे उसको वंचित कर रहे हैं तो गांधी ने उस पैक्ट में कहा था कि मैं अनुसुची जा जो दुश परिणाम है वो ज्यादा होगा उन्होंने वादा किया था डॉक्टर आमबेटकर से कि इसके बाद जब भी चुनाओं होंगे उस समय अनुसुची जाती वर्ग के लिए जो सीटे आरक्षित अंग्रेजों ने व्यवस्था की थी मैं उससे दुगनी से भी ज्या पाइदा इस्तिफा दे दिया और उन्होंने डॉक्टर आमबेटकर को ये वचन दिया कि वो आजीवन हरीजन उद्धार में अचुतों के उद्धार में जब तक देश में अचुत और गैर अचुतों की बीच में समानता और बराबनी नहीं हो जाएगी तब तक वो इसके ये काम करेंगे उसके लिए वो देश व्यापी दौरा किये थे और विकल भी आपको जानकर बहुत आश्यर होगा कि गांधी ने ये देश व्यापी दौरा अचुतों धार के लिए किया था उसकी शुरुवात ही च्छतिसगर से की लब ये सबके लिए सभागी की बात है कि इस धर्ती पर जो है यहां से उन्होंने उसका शुरुवात की तो वो च्छतिसगर ही पहला राज्य उसके लिए पढ़ता था अच्छा शशांग जी ये जो दूसरा दौरा था गांधी जी का 1933 में वो कब से कब तक हुआ और इस दौरान गांधी जी कहां कहां गय थे विकल 28 नवंबर को उनका आगमन हुआ था और 28 नवंबर को वे यहां से चिंदवाडा बाला घाट होते हुए इतारसी गय थे पांच दिन पूरा वो च्छतिसगर में रहे उनकी शुरुवात जो है दुर्ग से होती है क्योंकि वो वर्धा राजनान गाउं होते हुए आय थे तो उन्होंने एक स्वदेशी मेले का उद्गाटन किया था फिर उन्होंने आमसभा को संबोधित किया फिर धमतरी भी गये कुरूध होते हुए नया पारा राजीम होते हुए उन्होंने एक दोरा किया उसके बाद रायपूर में उन्होंने मौधा पारा के आसपास कहीं एक हर बिलासपूर जाने के लिए निकले तो बलोदा बजार गये फिर सिमगा नान घाट होते हुए बिलासपूर गये बिलासपूर से वापस लोटे और उनका आखरी महत्वपूर जो कारिक्रम था वो रायपूर इस्थित उस्ता में जो राजकुमारों का कॉलेज था जिसको आज के भीड़ उमड़ पड़ती थी क्योंकि अब महंदास करमचन गांधी नहीं थे अब ये महात्मा गांधी थे और उसी महात्मा गांधी अपने उस समाज की जिम्मेदारी को निर्वहन करने आये थे जो भारत के हमारे समाज की सबसे बड़ा दुरगूर हम मान सकते हैं तो ये जो अच्छूतों का भेट था उसको दूर करने के लिए शशांग जी हम बात कर रहे हैं गांधी जी की जो दो यात्राएं हुई 36 गड़ में अजादी के अंदोलन के दौरान उनकी मैं ये जानना चाहूंगा कि दोनों यात्रा चाहे वो उनकी पहली यात्रा दिसंबर 19 1920 में हो और या फिर जो दूसरी यात्रा नवंबर 1933 में दूसरी यात्रा काफी लंबी रही थी उनकी लगभग 5 दिन की इनका 36 गड़ के लिहाज से इस पूरे इलाके के लिहाज से क्या एतिहासिक मात्व है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 36 गड़ भले ही आज हम एक पिष्डा हुआ प्रदेश कहते हैं आज हमें उस आत्मगरो और स्वाविमान का बोध नहों लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 19 शताबदी के अंत से बलकि 1875 के बाद से अगर मैं कहूं तो 36 गड़ एक बेहद राजनितिक तोर पर जागरुक साहित्य और संस्कृति की दृष्टी से बेहद जागरुक छेत्र हुआ करता था और इसलिए हम उस समय कहते हैं कि माधोर और सप्रे पहला जो हिंदी का समाचार पत्र है वो यहां से प्रकाशित किये थे और उस समय साहित्य के छेत्र में बड़े बड़े नाम पदुमलाल पुन्नलाल बक्षी जैसे नाम उस समय यह हुआ करते थे गांधी के प्रसम प्रवास से लेकर गांधी के दुइति प्रवास के बीच में जो सबसे बड़ा राजनेतिक प्रभाव है मैं आपको यह बता दिना चाहता हूँ कि पंडित सुंदरलाल शर्मा जो गांधी जी ने हरीजन उद्धार और हरीजनों के मंदिर प्रवेश का जो आंदोलन 1922 से शुरू किया वो 1917-18 में राजिम के एक मंदिर में हरीजनों को अच्छूतों को मंदिर प्रवेश करके शुरू कर चुके थे और इसलिए जब रायपूर में 1933 में आया है महात्मा गांधी तो उनको यह जानकारी हुई कि पंडित सुंदरलाल शर्मा तो पहले ही यह काम कर चुके है इसलि बड़ा प्रभाव जो है गांधी का पड़ा वो राजनितिक जागरुकता थी तो मुझे लगता है कि गांधी ने यहां की जन्मानस को बहुत प्रभावित किया गांधी ने केवल राजनितिक छेत्र में नहीं यहां की समाजिक आर्थिक शेत्र में भी बहुत प्रभावित लग जगों पर गए थे तो ये बताईएगा हमारे शोताओं को कि वो कहां कहां ठहरे और कुछ रोचक संस्मड उनके दूसरा प्रवास को कि काफी लंबा था कुछ बड़े रोचक किस्से होते हैं घटनाए होती हैं उसके बारे में बताईए विकल जी पांस दिन के प्रवास में ऐसा लगा जैसे मानो गांधी का दर्शन करने के लिए हुजूम लग गया हो जहां पता चलता था कि गांधी आ रहे हैं वहां हजारों लाकों उसमें आबादी कितनी रही होगी 36 गड़ की 1950 में 36 गड़ की आबादी ही पूरी पौन करोड थी अब आप सोचिए उससे और वहां पहुचे इतने भीड कि गांधी को वहां से निकालना मुश्किल हो रहा था तो एक दरवाजा तोड़ के पीछे से गांधी को निकाल कर ले जाना पड़ा और लोग उनको चूने जैसे कोई अगर उनको चून ही पाता था तो वो गाड़ी उनकी कार को ही चून लेते यही जानना चाहरा था आपने कहा कि लोग काफी भेट दिया करते थे किस किसम की भेट हुआ करती थे गांधी जी फिर उन भेटों का क्या किया करते देखे सबसे प्रमुख भेट तो उनको पैसे की थैली दी जाती थी जो उन्होंने अचुतोद्धार के लिए कारेकरम जब वो दमतरी से लोट रहे थे तो अचानक रास्ते में एक पोटली उनके कार में आकर गिर गई तो गांधी ने उसको उठा कर देखा तो उसके अंदर से कुछ चावल, सुपाडी और हल्दी निकला तो हम भी किसी व्यक्तिय को सम्मान करने के लिए ये चीज़ें देते ह तो किसी एक महिला ने ये पोटली फेक कर क्योंकि मिल नहीं पाया तो पोटली फेक दी तो गांधी ने उसको सहर्ष सविकार किया कहा कि ये तो बहुत अच्छी भेट है गांधी जी की एक और विशेष्टा थी उनको जो भी भेट मिलती क्योंकि वो बिलकुल भी वस्तु बहुत तिकता से बहुत दूर थे और उनका मुल उदेश धन संग्रह करना था तो उनको मिली कोई भी भेट को वो निलाम कर देते थे इस पोटली को वो जब नया पारा राजिम गए तो एक सो एक रूपए में उन्होंने निलाम कर दिया ऐसे उनको एक अंगुठी मिली थी प को गांधी जी के बारे में चत्तिसगर की आत्रा में उनके मिलेंगे उन्होंने यहाँ पर शशांग जी अपने चत्तिसगर के जुती अप्रवास के दौरान राजकुमार कॉलेज में भी जो विद्यार्थियों उनको संबोधित किया था और वो भी उनका जो संबोधन है व उनको जब पता चला कि गांधी जी आय हुए है तो उनकी बड़ी इच्छा हुई कि गांधी को अपने कॉलेज के अंदर लेकर आए लेकिन आप देखिए अंग्रेजों का शाशन था और गांधी अंग्रेजों के विरोध में लगातार आंदोलन करते थे तो वो जानते थे कि इस तरह का कारेकरम करूँगा तो उन प्रिंस्पल के खिलाफ में अनुशाशनात्मा कारवाई भी हो सकती है यह रिस्क लेते हुए उने पंडित रवीशंकर शुकली जी से आग्रह किया कि हमारे कॉलेज में आप लेकरा है गांधी जी गय और वहां तो आप जानते हैं उस एक स्वतंत्र भारत में रियासतों की क्या इस्थिती होनी चाहिए राजा का भारत के प्रती और भारत की जनता के प्रती किस प्रकार का भाव होना चाहिए राजाओं के व्यवहार कैसे होने चाहिए उसको लेकर बहुत दोटुक उन्होंने बाते कही थी उन्होंने कहा था तो वो राजा कैसा है तो इसलिए उन्होंने सीख दी कि वही आप भारत की भाषा को जंता की भाषा को और हिंदी आपकी भाषा को सीखे उन्होंने कहा था कि अंग्रेजों की बहुत सारी बुराईयों को हमारे राजकुमार और राजा बहुत आसानी से ले लेते हैं जैसे मद्यपान करना, जुवा खेलना, घुर दौर में हिस्सा लेना, उन्होंने उनको सक्ती से कहा था कि आपको ऐसी बीमारियों से बचना चाहिए, तो उन्होंने स्वतंत्र भारत में इन राजाओं की क्या भूमिका हो, लोकतंत्र में इन राजाओं की आगामी क्या भूम जैसे माया है कि गांधी जी ने पहली बार रिवॉल्विंग चेर का इस्तमाल अपनी दुर्ग की सभा में किया था और उनको बड़ी पसंद आई थी, उसकी बारे में थोड़ा सा शोताओं को बताएं देखिए, जब वो दुर्ग पहुंचे, तो धन्शाम सिंग गुप त उससे में कॉंग्रेस पालिटी के बड़े नेता हुआ करते थे, उन्होंने वो सारा आयोजन किया था, लेकिन किसी को ये कलपना नहीं थी कि 50,000 लोग जो हैं वो उनका भाशन सुनने आ जाएंगे, तो माय की कोई व्यवस्ता नहीं थी, तो 50,000 लोगों को गांधी जी कैसे संबोधित करें, तो उन्होंने एक रास्ता निकाला, उन्होंने कहा कि भई, हम एक गोल घेरे में सब को बिठा देते हैं, अच्छा, गांधी जी के आवाज जो थी, वो बेहत बुलंद थी, कई मीटर दूर तक उनकी आवाज सुनाई देती थी, तो अब समस्या ये थी कि एक तरफ अगर खड़े होके भाशन देंगे, एक तरफ बैठ के देखेंगे, तो दूसरी तरफ उनका चेहरा दिखाई नहीं देगा, और हर कोई उनके चेहरे को देखने को लालाई था, तब घंशाम सिंग गुप्त जी ने एक रास्ता निकाला, उन्होंने कहा कि एक जाया अविशकार कह लीजिए, गांदी को देखने सुनने का उन्होंने किया था, वैसे शेशाम जी एक बड़ा दिल को छुलेने वाला किस्सा है, कि जब वो बिलासपूर के लिए कार से रवाना हुए थे, तो नांद घाट के पास एक व्रद महिला उन्हें मिली थी, और व्रद महिला ने इक्षा जटाई कि वो उनके पैर धोना चाहती है, इसके बारे में भी थोड़ा सा बताई है, जी वो ऐसा है कि गांदी जी का काफिला जब चलता था, तो जन्दरली कहीं बीश में रुखते नहीं थे, लेकिन पता नहीं कि वो नान घाट में एक बहुत व अगर धो गे तो मैं एक रूपिया लूँगा आपसे, अब वो इतनी गरीब थी वे चाहिए, उन्होंने मजाक में कहा था शायदी, उन्होंने बाद में कि समझाया, उन्होंने कहा एक रूपिया लूँगा, तो आच्छा वो यह भी टेस्ट करना चाह रहे होंगे, कि यह सम्मान कर रही है, वया बस देखा देखी सम्मान कर रही है, तो उन्होंने उस से रिक्वेस्ट किया, फिर उन्होंने कहा कि मैं तो आपको ऐसे ही कह रहा था, उन्होंने फिर उनकी इच्छा पूरी की, और एक और बहुत अच्छा किस्सा है, वो गुजराती थे, तो एक ब प्रुवा करते थे धमतरी के ही थे तो उनसे कहा कि जैन साब वो नापी बुला लो अब यहां नापी कोई समस्ता नहीं था तो हरकम पाज गया कि गांदी जी को नापी चाहिए यह नापी क्या है तब उनको बताया गिए अभी नाई को बोलते हैं आज वो हजामत बनवाना च लेकिन इस पैसे का आप चारा खरीद के गायों को खिला दो तो यह सेम ऐसे ही राइपूर में हुआ था राइपूर में भी एक नाई ने जब उनकी हजामत बनाई जी तो उन्हें आप से पैसे नहीं लूँगा और तो अड़ गए और आखिर में जो बाद में जो रोचक कि उनके बारे में हमाई शोताओं को बताया और जब मैं सुन रहा था इस इंटर्विव को आपके साथ कर रहा था तो मुझे खुद ऐसा लग रहा था खियाद मैं उस दौर में पहुँच गया हूँ हमाई शोताओं को भी यह महसूस हो रहा होगा हम सब उस दौर के नहीं है लेकिन आप हमें इतिहास के उस दौर में अपने शब्दों से अपनी बाची से ले गए बहुत बहुत धन्यवाद इतनी रोचक और इतने अच्छे साक्षातकार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद विकल जी मुझे लगता है कि गांधी का दर्शन और विचार इस देश और दुनिया का भविश्य है अगर हम उनकी 150 वी जनती बनाते हुए उनकी विचारों को अपनाएं तो मुझे लगता है कि एक अच्छे समाज अच्छे देश और एक